नमस्कार, मैं प्रज्ञा धरधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। भारत अमेरिका के बीच रणनीतिक साझेदारी को गहरी करने के लिए दोनों ही देश लगातार बड़े कदम उठा रहे हैं। नई दिल्ली में हाल ही में भारत अमेरिका के बीच हुई टू प्लस टू वार्ता इसके एक बड़ा प्रमाण है। इस बैठक में भारत और अमेरिका ने अपनी रणनीतिक साझेदारी को सदी के सबसे ऊंचे मुकाम पर पहुंचाने का फैसला किया है। इस बीच अब भारत ने अपने पूर्व रक्षा सचिव अजय कुमार को इस साझेदारी में बोर्ड का सलाहकार बनाया है। अजय कुमार को अमेरिका भारत रणनीतिक एवं साझेदारी फोरम में बोर्ड के सलाहकार के तौर पर शामिल किया गया है। JNU यानी जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के पूर्व छात्र नेता शेहला रशीद ने एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ की है। इजरायल हमास जंग के बीच शेहला रशीद ने मंगलवार को कहा कि शुक्र है कि कश्मीर गाजा नहीं है। उन्होंने जम्मू कश्मीर में हो रहे बदलाव के लिए पीएम मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को क्रेडिट दिया। समाचार एजेंसी एएनआई से बात करते हुए पूर्व छात्र नेता ने कश्मीर में पहले पत्थरबाजों पर भी अपने विचार रखा। घटना कैसे भी हो, उसकी जितनी निंदा की जाए उतनी कम होती है। इस तरह की घटना के कुछ लोगों का मनोबल बढ़ता है, लेकिन प्रशासन उनके मनोबल को तोड़ने में जुटी हुई है। यह बातें बिहार सरकार के मंत्री अशोक चौधरी ने बीते कल जमुई में बालू माफिया के दौरान दरोगा को कुचलकर मारे जाने को लेकर कही है। उन्होंने कहा कि आज इतना दिन हो गया है, इसके बावजूद कोई भी जातीय गणना नहीं करवाया, लेकिन नीतीश जी जैसे व्यक्ति पैदा हुए जिन्होंने आजादी के सत्तर साल बाद कराया है। आर्थिक और सामाजिक स्थिति का भी पता लगवाया। हिंदुस्तान में यह नया ट्रेंड है। परिस्थितियों को देख करके आप आगे बढ़िए तो इसका डिमांड लंबे समय से होती रहती है। भारत ने कहा कि संयुक्त राष्ट्र तंत्र, खासतौर पर सुरक्षा परिषद, 21वीं सदी की भू राजनीतिक वास्तविकताओं के बोझ तले चरमरा रहा है। उसने रेखांकित किया महासभा को बहुपक्षवाद के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों को हल करने के उद्देश्य से संयुक्त राष्ट्र के केंद्रीकरण को बहाल करने के लिए नेतृत्व करना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र में भारत के अस्थायी मिशन में काउंसलर प्रतीक माथुर ने मंगलवार को कहा कि भारत ने लगातार इस दृष्टिकोण की वकालत की है कि महासभा में एक बार फिर तीस सभी जान फूंकी जा सकती है, जब संयुक्त राष्ट्र के मुख्य विचार विमर्श, नीति निर्धारण और प्रतिनिधि अंग के रूप में उसकी स्थिति को पूरी तरह सम्मान दिया जाए। केंद्र सरकार द्वारा किसानों को आर्थिक सहायता पहुंचाने के लिए कई स्कीम चलाई जा रही है। इन योजना में सरकार किसानों को कुछ वित्तीय लाभ देती है, जिसका इस्तेमाल किसान अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए करते हैं। पीएम किसान सम्मान निधि योजना भी केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई जाने वाली एक योजना है। इस योजना में सरकार किसानों को एक साल में छह हजार रुपए देती है। ये राशि हर चार महीने की किस्त के तौर पर दिया जाता है। सरकार ने अभी तक चौदह किस्त जारी कर दी है और कुछ समय पहले पंद्रहवीं किस्त की राशि भी किसानों के अकाउंट में पहुंच गई है। जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में बड़ा हादसा हो गया है, जिसमें पंद्रह लोगों की मौत हो गई है। घटना डोडा जिले के अस्सर क्षेत्र की बताई जा रही है, जहां एक यात्री बस खाई में जा गिरी। इस हादसे में मरने वालों की शुरुआती आंकड़ा पंद्रह बताया जा रहा है, लेकिन हादसे की भयावहता को देखते हुए आंकड़ा और भी बढ़ सकता है। हादसे के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन का एक वीडियो भी सामने आया, जिसमें खाई से नीचे गिरी बस नजर आ रही। काफी ऊंचाई से नीचे गिरने के कारण बस के परछक्के उड़ गए हैं। वीडियो में दिखाई दे रहे हैं कि स्थानीय प्रशासन के साथ मिलकर लोग रेस्क्यू ऑपरेशन को अंजाम दे रहे हैं। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज पर सोने का दिसंबर कॉन्ट्रैक्ट आज एक सौ एक रुपए की तेजी के साथ साठ हजार एक सौ छियासठ रुपए के भाव पर खुला। खबर लिखे जाने के समय यह कॉन्ट्रैक्ट एक सौ पैंतीस रुपए की तेजी के साथ साठ हजार दो सौ रुपए के भाव पर कारोबार कर रहा था। इस समय इसने साठ हजार दो सौ चौबीस रुपए के भाव पर तीन का उच्च स्तर और साठ हजार एक सौ छप्पन रुपए के भाव पर निचला स्तर छू लिया। मई महीने में सोने के वायदा भाव ने इकसठ हजार आठ सौ पैंतालीस रुपए प्रति दस ग्राम के भाव पर सर्वोच्च स्तर छू लिया था। आज इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच हो रहे मुकाबले को लेकर क्रिकेट फैंस काफी उत्साहित है। इसका अंदाजा एक्स पर वायरल हो रहे फनी मीम्स को देखकर लगाया जा सकता है। यूजर्स ने क्रिएटिव अंदाज में प्लेयर्स को हौसला बढ़ाते हुए बेहतरीन मीम्स शेयर किए हैं। एक यूजर ने टॉम एंड जेरी के कार्टून के जरिए अपना रिएक्शन सोशल मीडिया पर शेयर किया है, तो वहीं दूसरे यूजर ने हेरा फेरी फिल्म का एक सीन शेयर करते हुए लिखा, मेरे को तो ऐसा धक धक होने लगा है। उत्तराखंड टनल हादसे में बुधवार को चौथे दिन राहत और बचाव का कार्य चल रहा है, लेकिन सुरंग में फंसे 40 मजदूरों तक पहुंचने के प्रयास फिलहाल परवान नहीं चढ़ सके हैं। इस बीच खबर है कि रेस्क्यू ऑपरेशन की कमान संभाल रहे अफसरों ने अब विशेषज्ञों की सलाह ली है। अब तक दिल्ली मेट्रो, नॉर्वे और थाईलैंड के एक्सपर्ट से बातचीत की गई और मदद मांगी गई है। बचाव दल इस समय थाईलैंड और नॉर्वे के अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से संपर्क में है। उनसे टनल से रेस्क्यू करने के बारे में अनुभव की जानकारी दी जा रही है। भारत में बैंक KYC के नाम पर अब तक इतने स्कैम हो चुके हैं जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। अगर आपको भी एसएमएस या व्हाट्सएप पर कोई बैंक अलर्ट मिलता है तो तुरंत ऐसे मैसेज को डिलीट कर दें और भूलकर भी उस पर क्लिक ना करें। स्कैमर्स अक्सर इस तरह के मैसेज को यूज करके आपकी पर्सनल जानकारी चुरा लेते हैं। भारत में दूसरा सबसे पॉपुलर स्कैम जॉब के नाम पर चल रहा है। आपको इस बात को अच्छे से समझ लेना चाहिए कि प्रोफेशनल कंपनियां कभी भी जॉब ऑफर करने के लिए इन प्लेटफॉर्मों का यूज नहीं करती है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले सीएम शिवराज सिंह चौहान ने भाई दूज पर बड़ा ऐलान किया है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेश में लाडली बहना के बाद लाडली लखपति योजना शुरू करने का ऐलान किया है। इस योजना के तहत लाडली बहना योजना की हितग्राहियों को सरकार बड़ी सौगात देगी। सरकार हर महिला को दस हजार मासिक आय सुनिश्चित करेगी। सीएम शिवराज सिंह ने भाई दूज पर सभी महिलाओं को शुभकामनाएं दी, साथ ही बड़ी सौगात देते हुए कहा कि लाडली बहना योजना के बाद सरकार लखपति योजना शुरू करेगी। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा छत्तीसगढ़ में विधानसभा निर्वाचन के लिए नियुक्त विशेष सामान्य प्रेक्षक धर्मेंद्र गंगवार, विशेष व्यय प्रेक्षक राजेश टुटेजा एवं विशेष पुलिस प्रेक्षक अनिल कुमार शर्मा तथा मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी रीना बाबा साहेब कंगाले ने कोरबा और बिलासपुर का दौरा कर निर्वाचन की तैयारियों की समीक्षा की। उन्होंने दोनों जिलों में जिला निर्वाचन अधिकारी तथा अन्य वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक लेकर आवश्यक निर्देश दिए। तीनों प्रेक्षकों और सीईओ ने मतदान केंद्रों का भ्रमण कर मतदाताओं को उपलब्ध कराई जा रही सुविधाओं का भी परखा। राजस्थान के करणपुर इलाके के विधायक गुरमीत सिंह कुन्नर का निधन हो गया है। पार्टी के वरिष्ठ विधायक कुन्नर के निधन पर सूबे के मुखिया अशोक गहलोत ने ट्वीट करते हुए शोक जाहिर किया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि करणपुर से विधायक और पूर्व मंत्री गुरमीत सिंह कुन्नर के निधन की सूचना से मुझे बेहद दुख हुआ है। कुन्नर लंबे समय तक अस्वस्थ होते हुए भी अपने क्षेत्र में विकास कार्यों के लिए हमेशा प्रयासरत रहते थे। कुन्नर साहब का निधन कांग्रेस पार्टी और राजस्थान की राजनीति के लिए अपूरणीय क्षति है। मैं ईश्वर से दिवंगत आत्मा की शांति और परिजनों को हिम्मत देने की कामना करता हूँ।
भारतीय अंतरिक्ष संस्थान ISRO और नासा के वैज्ञानिक एक साथ मिलकर एनआईएसएआर मिशन पर काम कर रहे हैं। इसको लेकर Jet Propulsion Laboratory National Aeronautics and Space Administration के निदेशक लॉरी लेसस ने कहा, दोनों अंतरिक्ष एजेंसियों ISRO और नासा के वैज्ञानिक NASA ISRO synthetic aperture radar mission पर मिलकर काम कर रहे हैं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि अंतरिक्ष यान से आने वाले डेटा का अधिकतम लाभ उठा सके। बाबा फूड प्रोसेसिंग का आईपीओ लिस्ट हो गया है। कंपनी के शेयरों की आज एनएसई एसएमई पर लिस्टिंग हो गई। एनएसई एसएमई पर बाबा फूड प्रोसेसिंग के शेयरों की छिहत्तर रुपए के इंश्योरेंस पर फ्लैट लिस्टिंग हुई। फ्लैट लिस्टिंग के बाद शेयरों में तीन प्रतिशत से अधिक की गिरावट आई। इंट्राडे में इस शेयर में पांच प्रतिशत का लोअर सर्किट लग गया और यह बहत्तर रुपए पर आ गया। बाबा फूड प्रोसेसिंग आईपीओ का प्राइस बैंड बहत्तर रुपए से छिहत्तर रुपए के बीच तय किया गया था। Baba food processing IPO lot size है यह है कि निवेशक न्यूनतम एक हजार छह सौ शेयरों में बोली लगा सकते थे। केदार घाटी में बर्फीली हवाओं के बीच आज भैया दूज के दिन बाबा केदार के कपाट शीतकाल के लिए बंद कर दिए गए हैं। बाबा केदारनाथ की पंचमुखी डोली ने हर हर महादेव के जयकारों और भारतीय सेना के बैंड की भक्तिमय स्वर लहरियों के बीच अपनी शीतकाल प्रवास उखीमठ के लिए प्रस्थान किया। पंचमुखी डोली सत्रह नवंबर को उखीमठ के ओंकारेश्वर मंदिर पहुंचेगी, जहां अगले छह तक शीतकाल में भोलेनाथ के दर्शन होंगे। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले राजनीति तेज हो चली है। इसी बीच एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा, जो केंद्रीय मंत्री और दिमनी से बीजेपी उम्मीदवार नरेंद्र सिंह तोमर के बेटे को बताया जा रहा है। इस संबंध में न्यूज वेबसाइट हिंदुस्तान टाइम्स ने खबर प्रकाशित की है। इस वीडियो के सामने आने के बाद कांग्रेस ने बीजेपी पर हमला तेज कर दिया है। वीडियो में एक शख्स नजर आ रहा है, वो अपना नाम जगमनदीप सिंह बता रहा है, खुद को एक एबॉट्सफोर्ड कनाडा का निवासी बता रहा है और दावा कर रहा है कि पहले जारी दो वीडियो में उसकी आवाज है। ये दोनों वीडियो कुछ दिन पहले सामने आया था। सहारा इंडिया के प्रमुख सहारा सी सुब्रत रॉय सहारा का मंगलवार को निधन हो गया। उन्होंने मुंबई में अपनी आखिरी सांस ली। सहारा ने कई वर्षों तक भारतीय क्रिकेट टीम को भी स्पॉन्सर किया। उन्होंने हॉकी को भी प्रोत्साहित किया। उनके निधन के बाद खेल जगत के कई बड़े चेहरों ने शोक जताया है, जिनमें पूर्व क्रिकेटर युवराज सिंह से लेकर बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल भी शामिल है। मंगलवार को हृदयाघात के कारण सहारा इंडिया के प्रमुख सहारा श्री सुब्रत रॉय का निधन हो गया। पटना जिले में बीपीएससी द्वारा नियुक्त शिक्षकों की स्कूली में पदस्थापन प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। जिले में अड़तालीस सौ नए शिक्षक नियुक्त किए गए हैं। जिला शिक्षा कार्यालय द्वारा नवनियुक्त शिक्षकों को सोलह से अठारह नवंबर तक पदस्थापना पत्र सौंपा जाएगा। पदस्थापना पत्र में स्कूलों के नाम भी अंकित किए गए हैं। पत्र मिलने के बाद दो दिनों के अंदर पदस्थापित किए गए स्कूलों में योगदान देना अनिवार्य होगा। वहीं नवनियुक्त नियोजित शिक्षकों को पदस्थापना पत्र मिलने के बाद योगदान के लिए तीस नवंबर तक का समय दिया गया है। नियोजित शिक्षक वर्तमान में दूरदराज जिले के मूल विद्यालय में कार्यरत है। लोक आस्था के महापर्व छठ के दौरान किसी चिकित्सकीय आपात स्थिति से निपटने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने घाटों पर पुख्ता व्यवस्था की तैयारी की है। तिरानवे नंबर कलेक्ट्रेट लॉ कॉलेज और गायघाट पर दो दो बेड के अस्थायी अस्पताल बनाए जा रहे हैं। चिकित्सकीय आपात की स्थिति में प्राथमिक उपचार के बाद रोगियों को तुरंत नजदीकी अस्पताल भेजा जा सके, इसलिए अलग से इन अस्पतालों व नियंत्रण कक्ष में एम्बुलेंस मुस्तैद रहेगी।
लालू जी परिवारवाद आपको मुबारक हो, मैं परिवारवादी व्यक्ति नहीं हूँ। भारतीय जनता पार्टी में परिवारवाद नहीं सिखाया जाता है। जब मैं विधायक बना था तो मेरे पिताजी ने मुखिया का पद छोड़ दिया था। यह बात है केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने कही है। उन्होंने खुद के तेज प्रताप से चुनाव लड़वाए जाने को लेकर कहा कि मैं साफ करता हूं कि यदि उजियारपुर में चुनाव हार गया तो मैं राजनीति से संन्यास ले लूंगा, नहीं तो उनको पूरे परिवार के साथ बिहार की राजनीति से संन्यास लेना चाहिए। प्रतिष्ठित पत्रिका लैंसेट ने गर्मी से होने वाली मौतों को लेकर चौंकाने वाला खुलासा किया है। मंगलवार को प्रकाशित एक रिसर्च के अनुसार अगर इस सदी के अंत तक तापमान में दो डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी होती है तो गर्मी से होने वाली मौतों में तीन सौ सत्तर फीसदी की बढ़ोतरी हो सकती है। बता दें कि लैंसेट ने जलवायु परिवर्तन को लेकर आठवीं रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट के अनुसार जलवायु परिवर्तन के कारण आज दुनिया भर के लोग जीवन और आजीविका के लिए संघर्ष कर रहे हैं। जल और थल के बाद अब पर्यटक आसमान से भी काशी के दर्शन कर सकेंगे। इसके लिए जल्द ही काशी में योगी सरकार की हेली टूरिज्म शुरू करने की योजना है। इससे आसमान से गंगा दर्शन और वाराणसी को देखने का मौका मिलेगा, तो वहीं चंदौली में इको टूरिज्म का भी लुत्फ उठा सकेंगे। यही वही यातायात की अच्छी कनेक्टिविटी और श्री काशी विश्वनाथ धाम कॉरिडोर के निर्माण के बाद से वाराणसी में लगातार पर्यटकों की संख्या में वृद्धि हो रही है। मालदीव के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू ने पद संभालने से पहले ही ऐलान कर दिया कि मालदीव से भारतीय सैनिकों को हटाया जाएगा। मगर अब खुद मालदीव ने नए राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू ने बता दिया है कि आखिर उनके दिमाग में क्या चल रहा है। मालदीव के आगामी राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू ने इस सप्ताह के अंत में पदभार ग्रहण करने के बाद भारतीय सैनिकों से वहां से चले जाने का आह्वान किया है। हालांकि उन्होंने स्पष्ट कर दिया, भारतीय सैनिकों की जगह मालदीव में चीनी सैनिक नहीं लेंगे। भारतीय टीम मौजूदा समय में वर्ल्ड कप 2023 में व्यस्त है। टूर्नामेंट के बाद दो टीम को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में शिरकत करनी है। खबरों की माने तो इस घरेलू सीरीज से कैप्टन रोहित शर्मा और अनुभवी बल्लेबाज विराट कोहली समेत कई खिलाड़ियों को आराम दिया जा सकता है। वहीं इनकी गैर मौजूदगी में युवा खिलाड़ी कंगारू टीम को कड़ी चुनौती देंगे। हार्दिक पांड्या के चोटिल होने से पहले पूरी संभावना थी कि वह ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ युवा खिलाड़ियों की अगुवाई करेंगे, लेकिन उनके चोटिल होने के बाद अब उम्मीद जताई जा रही है कि यह जिम्मेदारी ऋतुराज गायकवाड़ या फिर सूर्य कुमार के यादव पर कंधों पर रखी जा सकती है। ब्राजील ने भारत के साथ अपनी इथेनॉल उत्पादन टेक्नोलॉजी साझा करने की पेशकश की है। ब्राजील के कृषि और पशुधन मंत्री कार्लोस फेवरो ने एक इंटरव्यू में कहा कि ब्राजील ने भारत के साथ टेक्नोलॉजी शेयर करना शुरू कर दिया है। ऐसे में भारत आने वाले समय में इथेनॉल उत्पादक देश के रूप में जाना जाएगा। फाइनेंशियल एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक एक अधिकारी ने बताया कि ब्राजील ने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में चीनी से संबंधित व्यापार विवाद को पारस्परिक रूप से सुलझाने के लिए बातचीत शुरू की। इसके लिए ब्राजील ने भारत के साथ अपनी इथेनॉल उत्पादन तकनीक साझा करने की पेशकश की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को रांची के राजभवन में मिग 211 लड़ाकू विमान का अनावरण किया। इसका इस्तेमाल उन्नीस सौ इकहत्तर के बांग्लादेश मुक्ति संग्राम में किया गया था। इस मौके पर झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी मौजूद थे। राधाकृष्णन ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, पर पोस्ट कर कहा, आज हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने राजभवन में मिकोयान गुरेविच लड़ाकू विमान का अनावरण किया, जिसे उन्नीस सौ चौंसठ में भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया था और बांग्लादेश मुक्ति युद्ध में सफलतापूर्वक इस्तेमाल किया गया था।
हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, पंकज कुमार, पुरुषोत्तम कुमार, जितेंद्र ठाकुर, नौसद अंसारी, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, दीपक कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के सड़कों की स्थिति कैसी है? अपना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।